Friends, welcome आप सभी का मेरे YouTube channel S K video and photo editing पर। Friends, आज की वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि हम किसी भी इमेज में ड्रेस का कलर बिना किसी cutting के कैसे चेंज करते हैं और बिना किसी cutting के हम अपने फोटो में डार्क फोटो को किस तरह से लाइट बनाएंगे। आज की वीडियो में हम यही सीखेंगे। तो चलिए Friends, वीडियो शुरू करते हैं। तो Friends, Photoshop पे आने के बाद सबसे पहले हमें एक इमेज ओपन करनी है। जिस भी इमेज में हमें लाइटिंग करनी है या फिर ड्रेस का कलर चेंज करना है वो इमेज हम ओपन कर लेंगे। तो फोटोशॉप पे डबल क्लिक करेंगे। मेरे पास एक इमेज है तो मैंने इसको ओपन कर लिया। अब Friends, इसके बाद हमें विंडो में जाके और यहाँ से हमें लेयर बॉक्स ओपन करना है। यहाँ लेयर पे क्लिक करेंगे तो ये हमारा लेयर बॉक्स ओपन हो जाएगा। अब Friends, इसको अगर हम लाइट करना चाहे तो कंट्रोल एम करके और इस तरह से भी हम इसको लाइट कर सकते हैं, लेकिन ऐसा करने से हमारी बैकग्राउंड भी लाइट होगी। तो मैं चाहता हूं Friends, इसमें ये बैकग्राउंड सेम रहे ऐसी की ऐसी और ये सब्जेक्ट लाइट हो जाए। तो उसके लिए मुझे नहीं तो cutting करने की आवश्यकता है और ना ही ये कर्व्स की आवश्यकता है। तो मैं इसको कैंसिल करूंगा यहाँ से। और Friends, किस ट्रिक से लाइट होगा तो चलिए वो अभी सीखते हैं। तो Friends, step by step follow करते रहिए और सीखते रहिए। तो Friends, फोटो ओपन करने के बाद और लेयर बॉक्स ओपन करने के बाद हमें यहाँ पे सबसे पहले इसको यहाँ बड़ा कर लेना है। इस तरह से कंट्रोल प्लस करेंगे तो ये जूम इन होगा और इसको हम कंट्रोल माइनस करेंगे तो ये जूम आउट हो जाएगा। फोटो जूम करने के बाद यहाँ से हमें लेसो टूल सेलेक्ट करना है और हमें स्किन का यानी कि चेहरे का और हाथों का सिलेक्शन बना लेना है। हम इस तरह से इसका सिलेक्शन बाहर बाहर से इस तरह से इसका सिलेक्शन बना लेंगे। हमें बाहर बाहर से इसका सिलेक्शन बनाना है। तो Friends, ये चेहरे का सिलेक्शन बन चुका है। अब हमें हाथों का सिलेक्शन बनाना है। तो Friends, उसके लिए हमें शिफ्ट को दबा के रखना है और लेसो टूल से इस तरह से हमें इसका बाहर बाहर से सिलेक्शन कर लेना है। इस तरह से हम इसका सिलेक्शन करेंगे। हमें इसका सिलेक्शन बाहर बाहर से इस तरह से कर लेना है। तो Friends, ये हमारा सिलेक्शन हो चुका है। अब हमें इसमें कलर फिल करना है। उसके लिए हम यहाँ फोरग्राउंड में जाएंगे और फिर हमें यहाँ से फोरग्राउंड में जाके यहाँ पे यहाँ क्लिक करना कलर पे और यहाँ से हमें स्किन कलर लेना है। हम यहाँ से स्किन कलर सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर Friends यहाँ से स्किन कलर सेलेक्ट ना हो तो आप इसे कैंसिल करके और एक इमेज ओपन करेंगे। मैं इसको कैंसिल कर देता हूँ और फोटो को मैं एक बार मिनिमाइज कर देता हूँ। तो Friends, यहाँ से डबल क्लिक करेंगे और कोई एक इमेज ओपन कर लेंगे। मैं एक इमेज ओपन कर लेता हूँ। मैंने एक इमेज ओपन कर ली है और फिर से हम यहाँ फोरग्राउंड पे क्लिक करेंगे और अब ये आई ड्रॉप्स हमारे सामने आ जाएगी। तो इस आई ड्रॉप से हमें स्किन का कलर सेलेक्ट करना है। यहाँ से मैं एक बार क्लिक करूंगा तो ये हमारे फोरग्राउंड कलर में ये कलर सेलेक्ट हो जाएगा और फिर यहाँ से इसको ओके कर देना है। Friends, अब आपको दूसरी इमेज को कट कर देना है और इसको अब हमें बड़ा कर लेना है। और Friends, यहाँ से पेन टूल लेंगे और इसमें यहाँ पे ये कलर फिल कर देना है। एक बार क्लिक करेंगे तो ये कलर फिल हो जाएगा। और अब हमें यहाँ लेयर बॉक्स में जाके यहाँ नॉर्मल पे क्लिक करना है और यहाँ से हमें सॉफ्ट लाइट पे क्लिक करना है। तो ये इस तरह से इमेज हमारी लाइट हो जाएगी। तो फ्रेंड्स अब हमें इसमें कंट्रोल एम करके कर्व्स को ओपन कर लेना। अब हम इससे लाइट करेंगे तो ये हमारी इमेज लाइट होगी और बैकग्राउंड हमारी सेम ऐसी ही रहेगी। तो मैं इसको थोड़ा इस तरह से लाइट करूंगा, इस तरह से, और ओके पर क्लिक करूंगा। और फिर हमें कंट्रोल बी से कलर बैलेंस ओपन करना है और इसके हमें थोड़े कलर इस तरह से हम सिलेक्ट कर सकते हैं। आप अपनी इमेज के अनुसार यहाँ से इसके कलर सिलेक्ट इस तरह से आप कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स कलर सिलेक्ट करने के बाद फिर से आपको यहाँ ओके पे क्लिक करना है और अब फ्रेंड्स इस इमेज का सिलेक्शन कंट्रोल डी से अनसेलेक्ट कर देना। अब फ्रेंड्स इमेज को जूम करके और जो ये हमने कलर इसमें बनाया है, इसके जो ये निशान वगैरह दिखाई दे रहे हैं, इसको इरेज करने के लिए यहाँ से हमें इरेजर टूल सिलेक्ट करना है। यहाँ से इरेजर टूल सिलेक्ट करेंगे और यहाँ ऊपर ब्रश का साइज हम सॉफ्टनेस रखेंगे, इस तरह से ये वाली सॉफ्टनेस रखेंगे ब्रश। और फ्रेंड्स इसको ब्रैकेट से छोटा बड़ा करके जो बाहर का ये एरिया है इसको हम इस तरह से इरेज कर देंगे। इसको बहुत अच्छे से सावधानी से आपको इस तरह से इरेज कर देना है, सिर्फ बाहर बाहर के एरिया को इस तरह से। तो चलिए फ्रेंड्स मैं एक बार इसको इरेज कर देता हूँ ताकि वीडियो लंबी ना बने। तो फाइनली फ्रेंड्स हमने इसको इरेज कर दिया है। इसी तरह आपको जूम करके और ब्रश को छोटा बड़ा करके बाकी के एरिया को इरेज कर देना है। और अगर आपको फिर भी ये डार्क लगे तो आपको फिर से कंट्रोल एम करके थोड़ा हल्का फुल्का इसको इस तरह से लाइट कर लेना और ओके करेंगे। तो फ्रेंड्स इस तरह से हम फोटो में स्किन को लाइट कर सकते हैं। और फ्रेंड्स अब हमें इसकी ड्रेस का कलर चेंज करना है, तो उसके लिए हम यहाँ जाएंगे इमेज में और यहाँ पे एडजस्टमेंट्स पे जाएंगे और यहाँ से हम रिप्लेस कलर को सिलेक्ट करेंगे। लेकिन फ्रेंड्स उससे पहले आपको एक चीज और का ध्यान रखना है, ये लेयर हमारी जो हमने कलर बनाए थे वो इस पे सिलेक्ट है, तो हमें सबसे पहले लेयर को सिलेक्ट करना है। इसको फिर से हम कैंसिल करेंगे। जैसे हमारी ये इमेज है तो फ्रेंड्स हमें नीचे वाली इमेज को सिलेक्ट करना है और ऊपर वाली लेयर की आईज को बंद कर देना है इस तरह से। और अब हमें फिर से इमेज में जाके एडजस्टमेंट्स पे जाके और यहाँ पे रिप्लेस कलर पे क्लिक करेंगे। और फ्रेंड्स यहाँ पे आई ड्रॉप सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से हमें इस रेड कलर को जो हमारी ड्रेस में ये कलर है, जैसा भी आपकी ड्रेस में कलर हो आप उसको सिलेक्ट करेंगे इस तरह से। और ऊपर से ये फ्यूजनेस को लाइट डार्क करके आप देख सकते हैं कितना एरिया आपका सिलेक्ट हुआ है। तो इस तरह से इसको मैं थोड़ा लाइट कर लेता हूँ। और फ्रेंड्स अब यहाँ नीचे जो हुई का निशान है ट्रांसफॉर्म, इस पे हम इस तरह से इसके कलर चेंज कर सकते हैं यहाँ से। तो मैं फ्रेंड्स इसको यही कलर रख लेता हूँ फिलहाल और यहाँ से हम इसका सेचुरेशन बढ़ा सकते हैं। इस तरह से इसको हल्का कर सकते हैं और थोड़ा डार्क कर सकते हैं। यहाँ से हम इसकी लाइटनेस भी बढ़ा सकते हैं, कितनी हमें इसमें लाइटनेस चाहिए। तो फ्रेंड्स इसको कलर सेलेक्ट करने के बाद मैं इसमें फिलहाल यही कलर रख लेता हूँ और यहाँ पे आपको ओके पे क्लिक कर देना और फिर से ऊपर वाली लेयर की आईज को ओपन कर देना। तो फ्रेंड्स इस तरह से हम अपने फोटो में ड्रेस का कलर चेंज कर सकते हैं और फोटो को लाइट कर सकते हैं बिना किसी cutting करे। तो उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.